Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. आज हम पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्थ का mathematics और हमारा सीरीज चल रहा है Integration का। तो Integration में हम आज नेक्स्ट पार्ट पढ़ने वाले हैं, फिफ्थ नंबर का पार्ट। Integration में मैं आपको एक एक कॉन्सेप्ट पर एक एक वीडियो आपको प्रोवाइड करा रहा हूं मैं, हर कॉन्सेप्ट को लेके क्वेश्चन। तो आज हम स्टार्ट करेंगे जो स्पेशल टाइप हमने फोर्थ में आपको बताया उसके आगे के पार्ट। तो आज हम स्पेशल टाइप के Integration पढ़ेंगे जो फिक्स पैटर्न पर है। मैंने पहले भी आपसे डिस्कस किया है कि इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं है, आप इसमें बहुत सा क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे ये मैटर नहीं है। मैटर ये है कि वो जो फ्रेम है, वो जो पैटर्न है, आप उसको अच्छे से समझ पाते हैं कि नहीं। यदि आपने एक क्वेश्चन अच्छे से कर लिया तो सभी क्वेश्चन उसी तरह से बन जाएंगे। तो मैं एक एक पैटर्न पर एक एक क्वेश्चन आपको बताते जा रहा हूं और आप उसी तरह के दो चार क्वेश्चन और अपने टेक्स्ट बुक से कर लेंगे तो सब रेडी हो जाएगा। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं हम। आज का हमारा जो पैटर्न है, पहला पैटर्न वो है integration of d x upon a x square plus b x plus c. ये हमारा पैटर्न है a x square plus b x plus c. इस पैटर्न पे यदि हमारा क्वेश्चन हो तो हम उसको किस तरह से सॉल्व करेंगे। सबसे पहले आप एक्सप्लेनेशन को ध्यान से समझ लीजिए। जब भी हमारा क्वेश्चन इस फॉर्म में हमको मिलेगा तो सबसे पहले हमको जो x का कोफिशिएंट है a, उसको कॉमन करके x के कोफिशिएंट को वन बनाना है। पहले भी आपको बताया था कि फार्मूला फॉर्म में लाना है तो x का कोई कोफिशिएंट नहीं होना चाहिए, x x square का कोई गुणांक यहाँ पर नहीं होना चाहिए, तो उसको कॉमन करेंगे। बाय the way question में नहीं है कोफिशिएंट तो ज़रूरत नहीं है। ऐसा करने के बाद हम इसको लेके इसका होल स्क्वायरिंग करेंगे, c को छोड़ देंगे और x square plus b x को लेके उसका होल स्क्वायर बनाने का कोशिश करेंगे। That means a square plus two a b plus b square या a square minus two a b plus b square, इस फॉर्म में हम उसको लाएंगे। उसके बाद वो आगे फार्मूला फॉर्म में आ जाएगा। और इस पैटर्न का जितना क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा वो फोर्थ पार्ट में जो आपने पढ़ा है उसके साथ जाके मर्ज हो जाएगा। तो आपको इसके प्रिपरेशन के लिए सबसे पहले फोर्थ पार्ट में कमांड होना चाहिए, हंड्रेड परसेंट कमांड होना चाहिए। तो आप में से जितने स्टूडेंट्स फोर्थ पार्ट को बहुत अच्छे से नहीं कर पाए हैं तो पहला रिक्वायरमेंट है आपका इसके पहले वाला वीडियो जो फोर्थ नंबर में मैंने आपको बताया था, d x upon root of x square plus a square, x square minus a square root of, ये जितने पैटर्न मैंने सेवन पैटर्न बताया था वो आप सबसे पहले कर लेंगे क्योंकि उसका आपको ज़रूरत पड़ेगा। चलिए देखिए, तो यहाँ पर हम एक क्वेश्चन लेते हैं और उस क्वेश्चन के हेल्प से उस क्वेश्चन के हेल्प से हम आपको इस पैटर्न को समझाते हैं। तो integration of d x question है x square minus six x plus thirteen, x square minus six x plus thirteen. देखिए यहाँ पर यह क्वेश्चन इस पैटर्न में, यहाँ प्लस है यहाँ माइनस, उसको कोई फर्क नहीं पड़ना है। अब मैंने आपको क्या बताया था कि सबसे पहले x के कोफिशिएंट को बाहर करना है, तो यहाँ तो है ही नहीं है, तो सवाल ही नहीं है। That equal, अब हमारा काम है इसको होल स्क्वायर बनाना। तो यहाँ पर देखो ये है एक्स स्क्वायर माइनस ये सिक्स एक्स को मैं लिख सकता हूँ two into three into x, two into three into x. अब यहाँ पर आप देखो कि ये जो वैल्यू है, ये जो वैल्यू है ये टू ए बी होता है। तो x तो यहाँ पर है, ये x है, ये यदि b का वैल्यू हम सपोज कर ले थ्री को, तो हमको फार्मूला में चाहिए प्लस बी स्क्वायर। ओके, तो यहाँ पर हम कर लेंगे plus b square, that means plus three का स्क्वायर। ये हमने थ्री का स्क्वायर कर लिया इसको होल स्क्वायर बनाने के लिए। तो जब हमने थ्री के स्क्वायर को ऐड किया है तो उसके एडजस्टमेंट के लिए उसको माइनस भी करेंगे, तो हो जाएगा माइनस थ्री स्क्वायर और ये प्लस थर्टीन, इस तरह से होगा। तो अब यहाँ पर देखो आप, ये जो वैल्यू है, ये वैल्यू ये होल स्क्वायर बन जाएगा, किसका बन जाएगा, x minus three का। A square minus two a b plus b square हो गया, तो x minus three का होल स्क्वायर बन जाएगा। तो आगे हम इस क्वेश्चन को लिख सकते हैं that equal d x upon x minus three whole square और ये माइनस नाइन प्लस थर्टीन, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, फोर प्लस फोर हो जाएगा, ये नाइन होगा, ये फोर्टीन, तो हो गया प्लस फोर, इस फॉर्म में आ गया। अब यहाँ पर हम क्या करते हैं, x minus three को फार्मूला फॉर्म में लाने के लिए t suppose कर लेते हैं। अब तो पीछे के क्वेश्चन में पीछे के फॉर्म में आ गया, now put x minus three equal to t, therefore अब इसके यदि हम डिफ्रेंशिएट करें तो ये तो वन हो जाएगा, तो one equal d t by d x, therefore इसको इधर ट्रांसफर कर दो तो डी एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, d t, d x equal to d t हो जाएगा। क्लियर। अब डी एक्स और टी के वैल्यू जो हमने सपोज किया उसके यहाँ पर क्वेश्चन में पुटअप करते हैं, तो देयरफॉर ये हो जाएगा I equal integration of d x का वैल्यू डी टी है और अपान x minus three को हमने सपोज किया है t, ये हो गया टी स्क्वायर और फोर को लिख सकते हैं टू का स्क्वायर। देखिए ये हमारा पीछे के फॉर्म में आ गया जो हमने इससे पहले पढ़ाई। इसीलिए मैं आपको हर क्लास में बोल रहा हूँ कि Integration एक चैन है, एक श्रृंखला है।
एक समझ में आया तो दूसरा आएगा, दूसरा समझ में आया तो तीसरा समझ में आएगा। इसीलिए मैं अपने वीडियो को बिल्कुल टेक्निकल फॉर्म में आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ कि एक एक पार्ट आप मेरा करते चाहिए। रेगुलर मैं आपको एक पार्ट दूंगा। आप लोग को mathematics की बहुत चिंता है, मेरे को मालूम है, तो मैं रेगुलर आपको एक एक पार्ट देते जाऊंगा, बहुत स्मूथली आपका कंप्लीट हो जाएगा। बस ये है कि जितना मैं पढ़ाऊँ उस दिन वो लेसन कंप्लीट तैयार होना हो जाना चाहिए और कुछ प्रैक्टिस आप अपने से कर लीजिए, क्योंकि सिर्फ मैं क्वेश्चन कराऊंगा उस उससे आपको तैयारी नहीं होने वाला है, क्योंकि मैं जो बताऊंगा उससे तो आप केवल प्रोसेस सीखोगे, आपको एक्सरसाइज करने हैं। हर क्लास में याद दिलाता हूँ, mathematics अपने किए बिना नहीं होता। तो ये फॉर्म में आ गया d t upon t square plus x square plus a square के फॉर्म में आ गया। क्लियर, that equal, इसका फार्मूला होता है वन अपान ए। ठीक है, फार्मूला क्या होता है, वन अपान ए ही होता है ना, one upon a tan inverse a upon x. तो हो जाएगा वन अपान टू, ए का वैल्यू इतना है, इंटू हो जाएगा tan inverse x upon a, तो टी का वैल्यू ये है और इसका वैल्यू टू। ये फार्मूला आपको याद रखना पड़ेगा। यहाँ पर d x upon x square plus a square का फार्मूला अप्लाई हो रहा है। That equal, अब वैल्यू को पुटअप कर दो आप, Integration हो गया तो यहाँ पर हम प्लस ही लिख सकते हैं, ये हो जाएगा one upon two tan inverse t upon two, तो टी का वैल्यू हमने सपोज किया है क्या, एक्स माइनस थ्री, तो ये होगा x minus three upon two plus c, this is the final answer. तो देखो इसमें कुछ भी नहीं रखा हुआ है, ये आपको ये दो स्टेप आप नया सीखे हो, उसके बाद ये काम पीछे का है। ऐसे जब इसके आगे के पैटर्न में हम जाते जाएंगे तो ये पैटर्न काम आते जाएगा। ये Integration का जो स्पेशल टाइप है, Integration का जो स्पेशल टाइप है वह पीछे के सपोर्ट से आगे का बनता है। क्लियर, तो ये हो गया हमारा पहला पैटर्न का क्वेश्चन। इसको आप ध्यान से देखिए, यहाँ पर कोई दिक्कत हो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आप वीडियो को एक दो बार आप रिवीजन करेंगे तो सब बन जाएगा। मैं सेम पैटर्न पर, इसी पैटर्न पर एक और क्वेश्चन ले रहा हूँ, इस जिसमें थोड़ा सा चेंजेस है। इसमें दो क्वेश्चन आपको बता रहा हूँ। तो एक मैं इसी पर ये माइनस वाला था प्लस लेता हूँ, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है बहुत। Next question, I equal e to the power x upon e to the power two x, integration of e to the power x upon e to the power two x. ये सब बहुत सेलेक्टेड क्वेश्चन है, आप जिस भी बोर्ड के स्टूडेंट होंगे। Six e to the power x plus five. देखिए जितने क्वेश्चन मैं कराता हूँ ज़्यादातर मैं आपको NCERT से कराता हूँ या और आर डी शर्मा, बहुत से राइटर्स, अच्छे राइटर के क्वेश्चन आपको सेलेक्ट करके बता रहा हूँ। आप जिस भी बोर्ड के, इंडिया के जिस भी बोर्ड के स्टूडेंट होंगे उसमें वो आपको हंड्रेड परसेंट मैच करेगा, क्योंकि जिस स्टैंडर्ड के क्वेश्चन मैं आपको करा रहा हूँ हर राइटर ने उस क्वेश्चन को लिखा हुआ है। तो Calculus में आप इस तरह से कमांड करिए कि आपका बोर्ड कोई मैटर नहीं है। इसलिए जब आगे चल के आप जब I I T J E E का प्रिपरेशन करेंगे तो वहाँ पर आपको उसका बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा। NCERT तो आपको हंड्रेड परसेंट करना ही चाहिए। तो e to the power x upon e to the power two x plus ये, अब देखो ये क्वेश्चन देखने से हमको उस पैटर्न में नहीं दिख रहा है, लेकिन आपकी प्रैक्टिस हो तो आप इसको देख के समझ सकते हैं कि इसमें सबसे पहले सब्स्टिट्यूशन अप्लाई होगा। सब्स्टिट्यूशन अप्लाई होने के बाद उस फॉर्म में आ जाएगा। इस तरह का क्वेश्चन मैंने पीछे आपको कराया है, तो नेचुरली इसको देखने से लग रहा है कि हमको e to the power x को यहाँ पर t suppose करना चाहिए। क्लियर? तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसलिए मैंने इसको सेलेक्ट किया यहाँ पर। Now put, यहाँ हम पुट कर लेते हैं e to the power x equal to t। Therefore इसका डिफ्रेंशिएट करें तो डिफ्रेंशिएट करने पर e to the power x का e to the power x होगा और ये हो जाएगा d t by d x। इसको इधर ट्रांसफर कर दें तो e to the power x into d x equal to d t। अब क्वेश्चन में आप देखो ये, सॉरी यहाँ पर डी एक्स लिखना भूल गया ना मैं, तो क्वेश्चन में आप यहाँ पर देखो ये e to the power x d x, ये है हमारा e to the power x d x। तो e to the power x d x के जगह में डी टी लिख सकते हैं और यहाँ पर जहाँ जहाँ e to the power x है वहाँ पर t लिख सकते हैं। तो क्वेश्चन हमारा किस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा देखिए, देयरफॉर I equal, उसको हमने डी टी लिख दिया, ये हो गया d t upon e to the power x, तो e to the power x t है तो हो जाएगा t का square plus six, e to the power x को हम t लिखेंगे, t हो गया और प्लस फाइव, इस फॉर्म में ये क्वेश्चन कन्वर्ट हो जाएगा। अब देखो अभी जो मैं बताया उस तरह से आ गया। अब आगे का काम वही करना है, इसका कोफिशिएंट को वन ऑलरेडी है, इसको हम ब्रेक करेंगे और इसको ब्रेक करके क्या करेंगे, होल स्क्वायर बनाएंगे इतने को। तो इसको होल स्क्वायर बनाने के लिए क्या करेंगे देखिए अपन, that implies I equal to integration of, ये पैटर्न बहुत आसान है लेकिन क्या है आपको मेथड पता होना चाहिए और फार्मूला। उसके बाद क्योंकि इसमें ज़्यादा आपको कुछ एक्स्ट्रा सोचना नहीं, एक फ्रेम पर बंधा हुआ है वो कि ऐसा ही बनाना है, आपको कुछ उसमें एक्स्ट्रा दिमाग नहीं लगाना है कि मैं क्या करूं, आपको प्रोसेस पता होना चाहिए और फार्मूला कहीं पर भी आपको भूलना नहीं है, तो सब क्वेश्चन बन जाएगा। तो यहाँ पर इसको होल स्क्वायर बनाएंगे, क्या हो जाएगा देखो, ये हो गया टी स्क्वायर और प्लस यहाँ पर सिक्स टी है, उसको हम लिख सकते हैं two into three into t, जैसे मैंने अभी बताया बिल्कुल वैसे ही है। तो टू ए बी, तो बी के जगह में थ्री है, यहाँ पर लिख देंगे हम थ्री का स्क्वायर, फिर माइनस थ्री का स्क्वायर और प्लस इसमें जो नंबर है लास्ट में वो फाइव को लिख देंगे। आप इतनी बात आप समझ गए। कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के बाद हैबिट हो जाएगा, ये बन जाएगा whole square, t plus three का होल स्क्वायर बनने वाला है यहाँ पर, ठीक है।
Therefore I equal to integration of d t, और ये क्या हो जाएगा t plus three का होल स्क्वायर, और यहाँ पर देखो माइनस, ये माइनस नाइन प्लस फाइव, मतलब यहाँ पर क्या हो जाएगा माइनस फोर। इसमें दूसरा फार्मूला लगेगा, आपने देखा वहाँ पर दूसरा फार्मूला प्लस वाला यूज हुआ था। अब यहाँ पर आपको अगेन सब्स्टिट्यूशन करना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पर आया है t plus three और हमको चाहिए होता है वहाँ पर एक्स स्क्वायर। तो अगेन पुट, देखो यहाँ पर एक नया चीज़ आप सीख रहे हो कि दो बार सब्स्टिट्यूशन अपन कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर पुट कर दें t plus three equal to suppose u put कर दिया, <clears throat> therefore इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे t के रेस्पेक्ट में, तो ये वन हो जाएगा और ये हो जाएगा d u by d t, therefore d t को इधर ट्रांसफर करें तो डी टी इक्वल टू हो जाएगा डी यू, ये हो गया। अब वैल्यू को हम वहाँ पर पुटअप कर दें दोबारा, तो क्वेश्चन क्या हो जाएगा देखो, देयरफॉर अब क्वेश्चन दोबारा सब्स्टिट्यूशन से ऐसा हो जाएगा, ये डी टी को हम लिख सकते हैं अब डी यू और अपान t plus three का whole square, t plus three को सपोज किया है u, तो हो गया you square और माइनस इसको लिख सकते हैं टू स्क्वायर, यहीं पर लिख देता हूँ मैं कंप्लीट, क्लियर। अब ये हो गया x square minus a square के फॉर्म में हो गया, तो अब इसका Integration हो जाएगा therefore I equal to formula, तो d x upon u square का फार्मूला क्या होता है one point one upon two a ना, one upon two a, one upon two into two log mod of x a minus x की ए माइनस एक्स। फार्मूला आप लोग को याद करना है ना, मुझे तो फार्मूला ध्यान में रहता नहीं। ये फार्मूला हो जाएगा x plus x minus a upon x plus a होता है, x minus ए मतलब u minus two upon u plus two plus c, ये फार्मूला होता है। क्लियर। कल मैंने आपको फार्मूला का लिस्ट दिया था। अब इसको आगे सॉल्व करें, फार्मूला हमने यहाँ पर अप्लाई कर दिया। अब आगे सॉल्व करें तो हो जाएगा वन अपॉन फोर लाख, और सब्स्टिट्यूशन को आप रखो तो x का वैल्यू हमने यहाँ पर, सॉरी u का वैल्यू क्या पुट किया है t plus three, तो हम यहाँ पर पुटअप कर देंगे t plus three minus two upon t plus three plus two plus c that equal. लेकिन ये हमारा फाइनल आंसर नहीं है क्योंकि अभी एक बार और सब्स्टिट्यूशन को अपने डालना पड़ेगा। पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं, तो हो जाएगा t plus one t plus one upon t plus five plus c. Clear, that equal, अब final substitution one upon four log, और t का वैल्यू हमने सपोज किया है यहाँ पर, t suppose किया है किसको, e to the power x को, तो ये हो जाएगा e to the power x plus one upon e to the power x plus five plus c. This is the final answer. एक बार आंसर टेली कर लूँ मैं, e to the power x plus one upon e to the power x plus five one upon four log. Okay, तो ये जो आंसर आया, अब दो बार सब्स्टिट्यूशन, वैसे दो बार सब्स्टिट्यूशन जरूरी नहीं होता, सिंगल टाइम में भी कर सकते हैं, लेकिन उससे लेंदी होता है। तो ये हमारा ये फाइनल आंसर है, one upon four log e to the power x plus one upon e to the power x plus five plus c. तो क्या किया देखो, सबसे पहले इसमें टी सपोज करके इस फॉर्म फॉर्म में लाया, इसका होल स्क्वायरिंग बनाया और फिर हमने इसको इस फॉर्म में लिखा। ठीक है, तो यहाँ पर डबल सब्स्टिट्यूशन किया है, एक बार यहाँ और एक बार यहाँ। तो लास्ट में जब आंसर आएगा तो एक बार u के जगह में सब्स्टिट्यूट करोगे t और फिर t के जगह में सब्स्टिट्यूट करोगे e to the power x, तो दो बार उसको वापस लिखने के बाद वो आंसर आ जाएगा। तो ये एक अच्छा क्वेश्चन है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जनरली इसके पहले जो मैं बताया था बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड था, सीधा सीधा था, लेकिन ये वाला जो क्वेश्चन है उसमें थोड़ा घुमाव है। क्लियर? तो बन जाएगा फिर इस पैटर्न का क्वेश्चन आपका। अब हम एक नए पैटर्न पर क्वेश्चन लेके आते हैं। चलिए न्यू पैटर्न पर एक क्वेश्चन। मैं आपको हर वीडियो पे, भले ही छोटा छोटा वीडियो मैं प्रोवाइड करा रहा हूँ अभी Integration का, मैं चाहता हूँ कि Integration के यदि मैं लेंदी वीडियो प्रोवाइड करा दूँ, मैं क्या मैं तो डेढ़ घंटे दो घंटे का डाल दूंगा, आपके लिए फिर वो प्रैक्टिस के लिए प्रॉब्लम होगा, इसलिए मैं छोटा छोटा आपको पार्ट पार्ट में पैटर्न पर प्रोवाइड करा रहा हूँ और रेगुलर करा रहा हूँ, तो उससे आप उसको उसी दिन तैयार कर लीजिए या ज़्यादा देर नहीं लगेगा, एक घंटे में आपको तैयार हो जाएगा। तो ये मैं अब जो पैटर्न लेके आ रहा हूँ आपके लिए वो है I equal to integration of, ये रूट में रहेगा बस, अब root of a x square plus b x plus c. अभी हमने इस फंक्शन को देखा तो वह बिना रूट के था, अब ये रूट में रहेगा, तो बिल्कुल उसी का कॉपी है, आप समझ गए होंगे। रूट के अंदर वो काम करना है जो हमने अभी रूट बिना रूट के किया था। That means x square के कोफिशिएंट को यहाँ से बाहर करना है, फिर अंदर को पूरी उसकी कॉपी है, वैसे बताने की जरूरत नहीं है इसको, फिर भी एक क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ इस पर। तो इस पैटर्न को हम लेके चलते हैं और एक क्वेश्चन ले लेते हैं इस पर। I equal integration of, ऊपर मैंने लिखा है पैटर्न, नीचे लिख रहा हूं मैं इसका क्वेश्चन। कोई भी एक क्वेश्चन अपन ले लेते हैं, two x square plus three, two x square plus three x minus two.
root of two x square plus three x minus two plus three x minus two, ये क्वेश्चन है that equal. अभी मैंने आपको क्या बताया कि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन होना चाहिए, इसको टू नहीं होना चाहिए, तो टू को हम बाहर कर लेते हैं, that means root two बाहर आ जाएगा, तो ये हो जाएगा वन अपॉन रूट टू और ये Integration ऑफ रूट ऑफ, हमने यहाँ टू को कॉमन कर लिया है तो हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ टू को कॉमन किया है तो three upon two x minus one, two को कॉमन किया तो सब में डिवाइड हो जाएगा। ये क्वेश्चन आपको कुछ नया सिखाने के लिए अच्छा है क्योंकि यहाँ पर देखो थ्री बाई टू एक्स आया है, ये टू मैंने कॉमन किया, पहला क्वेश्चन है जिसमें एक्स का कोई कोफिशिएंट कॉमन किया है। अब हमको आगे इसको होल स्क्वायरिंग करना है ये वाले टर्म को, इसको तो कैसे लिख सकते हैं, यहाँ पर थोड़ा ध्यान से समझना। That equal one upon root two integration of d x upon root of, देखो ये तो हो गया एक्स स्क्वायर और प्लस यहाँ पर हमको चाहिए टू ए बी, तो मैं टू लिख दिया पहले से और ए को लिख दिया, ए एक्स है उसको भी पहले से लिख दिया, टू एक्स लिख दिया। अब यहाँ पर आप देखो यहाँ पर थ्री बाई टू एक्स है, इसको मैंने टू एक्स लिखा है, तो मैं यहाँ पर क्या मल्टीप्लाई करूँ कि थ्री बाई टू आ जाए, तो नेचुरली क्या मल्टीप्लाई करूँ, थ्री तो मल्टीप्लाई मुझे करना ही पड़ेगा थ्री लाने के लिए, और अपान में टू तो अपान में मैं फोर लिख दूँ तो इस टू के साथ कैंसिल आउट होके थ्री बाई टू हो जाएगा। तो आपका ये वाला एडजस्टमेंट आपको अच्छे से बनना चाहिए, ये वाला एडजस्टमेंट, ये एडजस्टमेंट जब तक आपका नहीं बनेगा तो आपको परेशानी होगी। तो क्लियर, ये थ्री बाई टू एक्स को मैंने क्या लिखा, सबसे पहले टू एक्स लिख दिया। क्यों लिख दिया, क्योंकि हमको फार्मूला में टू ए बी चाहिए, तो टू लिख दिया, ए का वैल्यू एक्स है वो लिख दिया। अब बी कैसे क्रिएट किया, यहाँ पर है थ्री बाई टू, यहाँ टू ऑलरेडी हो चुका है, तो थ्री मल्टीप्लाई किया और फोर डिवाइड किया तो हो जाएगा थ्री बाई टू। अब ये बी के जगह में आया तो क्या करना पड़ेगा हमको, यहाँ पर बी को ऐड करना पड़ेगा, तो प्लस इसका स्क्वायर मतलब थ्री बाई फोर का स्क्वायर ऐड करना है और माइनस थ्री बाई फोर का स्क्वायर माइनस भी करना है, और ये माइनस वन तो रहेगा ही ये वाला। तो मैं क्या किया यहाँ पर प्लस थ्री बाई फोर का होल स्क्वायर ऐड किया और माइनस थ्री बाई फोर का होल स्क्वायर यहाँ पर माइनस किया एडजस्टमेंट के लिए। देयरफॉर क्वेश्चन क्या हो जाएगा, one upon root two integration of d x upon root of, अब यहाँ ध्यान देना ये हो गया x plus three by four का होल स्क्वायर, इसको हम लिख सकते हैं x plus three by four whole square, और यहाँ पर माइनस करो, माइनस सॉल्व करो तो माइनस नाइन अपान फोर ये हो जाएगा और माइनस वन, इसको एक बार अभी सॉल्व कर लेते हैं अपन। That implies I equal one upon root two integration of Integration of root of, यहाँ पर आप देखो x plus three by four का होल स्क्वायर और माइनस उसको हम सॉल्व करेंगे, फोर एल सी एम आएगा तो फोर एल सी एम आएगा तो माइनस नाइन माइनस फोर तो कितना हो जाएगा थर्टीन, माइनस थर्टीन हो जाएगा यहाँ पर ना, तो minus thirteen upon four, minus thirteen upon four का whole square, sorry minus thirteen upon four ही आएगा, होल स्क्वायर क्यों होगा है ना। अब उसको रूट के फॉर्म में लिखना पड़ेगा, that equal one upon root two d x upon x plus three by four का होल स्क्वायर माइनस इसको लिख सकते हैं अपन रूट थर्टीन अपान टू का होल स्क्वायर। अब यहाँ पर आप देखो, फिर मैंने आपको क्या बताया था कि इस वैल्यू को हमको पुटअप करना है। क्या पुटअप करना है, now put x plus three by four equal to t, therefore direct लिख देता हूं मैं डी एक्स इक्वल टू क्या आ जाएगा डी टी। इतना तो आप समझ सकते हैं, क्लियर। अब सब्स्टिट्यूट कर देते हैं अपन इसमें क्वेश्चन में, रूट थर्टीन नहीं आना चाहिए, आंसर में फाइव आ रहा है, आंसर में फाइव आया हुआ है, सिक्सटीन, कुछ मिस्टेक कर दिया मैंने, देखो एक बार चेक करो शुरू से, two x square plus three x minus two, ओ यहाँ माइनस टू है, माइनस वन लिख दिया, क्या मैं भी ये कहाँ से लिख दिया, सब मिस्टेक हो गई, इसीलिए आंसर नहीं आ रहा है। ये हो जाएगा टू, ये टू है भाई, ध्यान देना, ये टू होगा, सब गड़बड़ हो गया, थोड़ा ध्यान दे के वर्क करना आप लोग भी, है ना। मैं देखो यहाँ पर कैसे गलती कर दिया, ये टू क्वेश्चन में माइनस टू लिखा, यहाँ पर कहाँ से वन वन लिख दिया, माइनस टू वो भी। और देखो नाइन अपान फोर लिखा वहाँ पर, नाइन अपान सिक्सटीन होगा, थ्री अपान फोर का होल स्क्वायर है, क्या ध्यान था मेरा, ये हटाओ ये हटाओ, तो नाइन अपान फोर होगा, नाइन सॉरी सिक्सटीन और माइनस, मैं तभी डाउट कर रहा था कि ऐसा रूट वूट नहीं आता जनरली, इस तरह का वैल्यूज नहीं आते, वैल्यू ऐसे आते हैं जिसका होल स्क्वायर बनाया जा सके।
यहाँ पर वैल्यूज ऐसा आता है जिसका होल स्क्वायर बनाया जा सके। तो यहाँ पर देखो सिक्सटीन एल सी एम आएगा तो नाइन माइनस सिक्सटीन, ठीक है, तो कितना हो जाएगा माइनस माइनस नाइन माइनस बत्तीस, प्लस हो रहा है क्या? हेलो स्टूडेंट्स, अनअकैडमी लेके आया है आपके क्रिएटिविटी को बूस्टअप करने के लिए। कभी कभी हम एकेडमिक से बाहर हमारी जो क्रिएटिविटी होती है उसको हमको बूस्टअप करने की आवश्यकता होती है, और हम लेके आए हैं आपके लिए क्रिएटिव कॉर्नर्स ट्वेंटी ट्वेंटी वन। यहाँ अनअकैडमी के एजुकेटर्स आपकी क्रिएटिविटी को बूस्टअप करेंगे डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म में। ये हमारे एजुकेटर्स हैं और ये हमारे फॉर्म हैं गेम ट्रिक्स। गेम ट्रिक्स आपको सिखाया जाएगा। मैजिक, आपके अंदर कोई मैजिक एक्टिविटी है वो आपको सिखाया जाएगा। डूडलिंग, पोएट्री के लिए, कोडिंग के लिए, एक्सेल के लिए और रोबोट मेकिंग के लिए, साथ ही ऐप क्रिएशन के लिए। आप इसमें से किसी भी पैटर्न पर आप जाके अपनी क्रिएटिविटी को और बूस्टअप कर सकते हैं। और ये हमारा होने वाला है फ्री सेशन थर्टी फर्स्ट जनवरी को नाइन ए एम। तो आप इसमें पार्टिसिपेट करिए और अपने एकेडमिक नॉलेज से ऊपर आपके अंदर की जो नेचुरल क्रिएटिविटी है उसको इम्प्रूव करिए। आपके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। Okay, thank you. Sixteen three by four मतलब नाइन अपॉन सिक्सटीन ही होगा और माइनस टू ही होगा। सिक्सटीन को हम यहाँ पर एल सी एम लें, ठीक है, ये माइनस बाहर है, माइनस थ्री। चलो ठीक ठीक है, अब आगे इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पर यदि मैं माइनस को कॉमन कर लूँ, ठीक है, तो ये हो जाएगा, देखिए स्टार्टिंग से चेक करता हूँ मैं, two x square plus three x minus two d x. यहाँ से मैंने टू को कॉमन किया, यहाँ से टू को कॉमन किया, अरे क्या मेरा दिमाग हो गया, टू को कॉमन किया तो यहाँ से टू को कॉमन किया, फिर टू को, तभी वन हुआ था, क्वेश्चन से ही वन है समझ रहा था, इधर मेरा ध्यान ही नहीं गया, ये सब गड़बड़ हो गया। देखो ये वन ही रहेगा भाई, पहले सही लिखा था, क्या कंफ्यूजन है। ये मैंने टू को कॉमन किया है, मतलब ब्रैकेट के अंदर टू को टू कॉमन होगा तो वन होगा, और मैं पहले सही लिखा था। कभी कभी दिमाग ऐसा हो जाता है। चलो टू को मैंने कॉमन किया, समझ गए ना आप लोग, ये टू को कॉमन किया तो यहाँ पर वन ही होगा और यहाँ पर भी वन ही होगा, पहले सही लिखा था उसको, मैं कॉमन की तरफ ध्यान नहीं दिया और यहाँ क्वेश्चन में टू है करके उसको टी लिख दिया था। टू कॉमन भी तो किया है ना, क्योंकि यहाँ पर ट्वेंटी फाइव आना चाहिए, आंसर में फाइव आया हुआ है। मैं इसका फाइनल आंसर देख रहा हूँ तो आंसर में फाइव आया हुआ है, तो वहाँ ट्वेंटी फाइव। अब ठीक है, सिक्सटीन एल सी एम आएगा तो सिक्सटीन यहाँ पर एल सी एम आ जाएगा, तो माइनस नाइन माइनस सिक्सटीन तो सोलह नौ पच्चीस होगा।
ये जनरली यहाँ पर चेक हो जाता है क्योंकि यहाँ जो वैल्यू आएगा उसका होल स्क्वायर बनना चाहिए, जनरली वहाँ उटपटांग वैल्यू नहीं आता। अब देखो हम आप इसको लिख सकते हैं फाइव अपान फोर का होल स्क्वायर, ये लिख सकते हैं फाइव अपान फोर का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर रूट थर्टीन आया तो एक बार मुझे डाउट हो गया था कहीं पर हमने मिस्टेक कर लिया। क्लियर। अब तो यहाँ पर टू कॉमन हुआ है इसलिए वन हुआ है, वो पहले सही लिखा था मैं, वहाँ मिस्टेक कर लिया। चलिए अब आगे देखो x plus three by four इसको हमने सब्सटीट्यूट कर दिया तो हमारा क्वेश्चन किस फॉर्म में हो जाएगा। नेक्स्ट पेज में देखो I equal, therefore I equal integration of ये डी टी हो चुका है अपान रूट ऑफ हमने किसको क्या सपोज किया है, देखो x plus three by four को t suppose किया है, तो t square minus five by four, t square minus five by four का होल स्क्वायर इस फॉर्म में आ जाएगा। अब ये किस फॉर्म में आ गया फार्मूला के, d x upon root of x square minus a square. ठीक है, क्या होता है फार्मूला उसका, फार्मूला लिखूं कि याद है आप लोग को, I equal integration of d x upon root of x square minus a square. एक बार लिख देता हूं वैसे, इसको आप लोग याद करिए ना, मुझे याद रहे या ना रहे आपको याद रखना पड़ेगा। देखो इसका फार्मूला होता है log x plus x square minus a square, log x plus root of x square minus a square plus c. Formula का लिस्ट मैं आपको कल के क्लास में दिया हुआ था, यही फार्मूला होता है ना, log x plus root of x square minus a square, ये फार्मूला होता है। इस फार्मूला को हम यहाँ पर अप्लाई कर दें तो क्या हो जाएगा हमारा आंसर, देखो that equal log mod of x plus x का वैल्यू क्या है अपने पास, t plus root of x square मतलब t का square minus a square, t square और माइनस ए स्क्वायर मतलब सीधा फाइव अपॉइंट फोर का whole square plus c, that equal log t का वैल्यू हमने क्या सब सपोज किया था, t का वैल्यू सपोज किया था x plus three by four, तो ये हो जाएगा x plus three by four और plus root of x plus three by four का whole square minus twenty five by sixteen plus c. इसी फॉर्म में आंसर लिखा है, इसको और सिंप्लीफाई करने का जरूरत नहीं है। ठीक है, रूट आप या इसको सिंप्लीफाई करोगे तो फिर पूरा अपने को एक्सपांड करके सिंप्लीफाई करना होगा, मतलब एक्स स्क्वायर सिंप्लीफाई आप लोग कर सकते हो और इस फॉर्म में भी आंसर दे सकते हो। पूरा सिंप्लीफाई करना है मतलब ए प्लस बी के होल स्क्वायर इसको ओपन करना है, फिर minus twenty five by sixteen को इसके साथ साथ में सॉल्व करना है। तो ये है हमारा नेक्स्ट पैटर्न, ये सॉल्व कर लेना या ऐसे आंसर लिख सकते हो। इस पैटर्न का क्वेश्चन, तो इस पैटर्न के क्वेश्चन में काम वही करना है आपको, और काम इस तरह से करने के बाद ये फार्मूला इस फॉर्म में आ जाएगा। ये है फार्मूला का फॉर्म, इस फॉर्म में आ जाएगा। सभी क्वेश्चन इसी फॉर्म में आएगा, या तो यहाँ माइनस रहेगा यहाँ प्लस रहेगा, दोनों फॉर्म में आ सकता है, माइनस के लिए भी प्लस के लिए। और फार्मूला आप लोग अच्छे से रट लेना, अदरवाइज यहाँ पर आप नहीं कर पाओगे। तो ये मैंने आपको दो पैटर्न आपको बताया। हर क्लास में आपको दो दो पैटर्न या तीन पैटर्न का क्वेश्चन मैं दूंगा, तो तीन चार वीडियो में इसके स्पेशल पैटर्न को कंप्लीट करूंगा। ओके, तो यहाँ तक आप इसको तैयार करिए और बहुत जल्दी फिर मैं इसके न्यू पैटर्न को, बहुत से पैटर्न को एक साथ कराऊंगा तो कन्फ्यूजन है, इसलिए आप एक एक दो दो पैटर्न को साथ में करते जाइए। Okay okay thank you.